नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। चलिए अब लास्ट टॉपिक जो हमने स्टार्ट किया था Vehicle Loan Part 1 में हमने देखा था कि लोन लेने से पहले क्या-क्या प्रोसीजर या सावधानियां या प्रिकॉशंस को लेनी चाहिए हम लोगों को, जिसमें से हमने देखा था इंक्वायरी करने के बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स आप जमा किए बैंक में, डॉक्यूमेंट प्रोसेस हुआ। डॉक्यूमेंट प्रोसेस होने के बाद यदि लोन सैंक्शन हो गया तो क्या हुआ? लोन सैंक्शन हुआ किसके लिए? व्हीकल खरीदने के लिए। व्हीकल आप परचेज कर लिए। व्हीकल परचेज करने के बाद मैंडेटरी प्रोविजंस क्या-क्या होते हैं? पहला होता है insurance of the vehicle. Vehicle आप चल लिए, रोड पे चल दिए, कदापि नहीं, बिना इंश्योरेंस का गाड़ी नहीं चलेगा, क्योंकि यह जो है मोटर एंड व्हीकल एक्ट का जो है उसमें मैंडेटरी क्लॉज है, इसको फॉलो करना ही पड़ेगा। अब इसका कारण बस इतना ही है, जब रोड पे गाड़ी दौड़ेगी तो गाड़ी या आदमी किसी का भी दुर्घटना में क्षति हो सकता है। ऐसी स्थिति में जो इंश्योरेंस कंपनी होती है वह उसको क्षतिपूर्ति का जो मुआवजा है वह देता है, इसलिए गाड़ी का मैंडेटरी होता है। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि गाड़ी का इंश्योरेंस जो है कौन करेगा, जिससे लोन लिए हैं बैंक या जो गाड़ी का लोन ले चुका है बोरोवर वो? तो आंसर है कोई भी कर सकता है, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट ये थियरी है। प्रैक्टिस में क्या होता है, ये करता है बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, क्योंकि बोरोवर कई तरह के होते हैं, पढ़े लिखे भी हैं, नहीं भी पढ़े लिखे हैं, कम पढ़े लिखे हैं, तो ये टाइम पे होना जरूरी है, इसलिए ये खुद जब लोन देती तभी ही कर देती है और हर साल रिन्यूअल होता है। अब होता है कि यदि आप बहुत अच्छे आप जानकार हैं, बोरोवर को मन के वो करा लिया, पहली बार लोन लेना तो ये कर दिया, नेक्स्ट ईयर से आप रिन्यूअल कर रहे हैं, बिल्कुल कराइए, बेशक कराना ही चाहिए, आपका राइट है, आप कराइए। और जो रिसिप्ट है आपका, वह रिसिप्ट जाके कंसर्न जिस बैंक से लोन लिए थे उसमें, और या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो कि मैंने बताया था, श्रीराम ट्रांसपोर्ट है, महिंद्रा फाइनेंस जो भी है, उसमें जाके जमा कर दीजिए। चलिए ये और ये जो है और टाइम टू टाइम रिन्यूअल होता रहेगा और इसको जमा करते रहिएगा। चलिए ये प्रोविजंस हो गया खत्म। दूसरा मैंडेटरी क्लॉज है जो इसमें लिखा हुआ है वो है hypothecation of the vehicle. Short form देखेंगे, बोलचाल की भाषा हम लोग बोलते हैं हाइपो। हाइपो चढ़ाना है, हाइपो चार्ज आपको देना पड़ेगा। हाइपो क्या है भैया, आखिर किस मर्ज की दवा है Hypothecation? तो Hypothecation को बस एक लेमन की तरह समझिए कि जब हम लोन लेने जाते हैं कि मान लीजिए किसी प्रॉपर्टी पे लोन लिए तो क्या करते हैं, जमीन को मॉर्गेज करते हैं। जमीन को क्या करते हैं, मॉर्गेज करते हैं या गिरवी चढ़ा करते हैं, ताकि यदि आप लोन नहीं देंगे तो वो जमीन को ही कंपनी जो है बैंक या एफआई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वो आपको रख सकती है। इस केस में क्या होता है, गाड़ी के लिए लोन लिए, गाड़ी ही रख को ही लोन लेने के एवज में गाड़ी पे ही चार्ज क्रिएट होता है। जो कोलेटरल्स होते हैं वो इसी पे होता है। सिंबॉलिकली जो है इस पे ऑनरशिप किसका होगा, बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का होगा। कब तक होगा, जब तक कि पूरा लोन विद इंटरेस्ट नहीं चुका देते हैं। ठीक है, तो अब है कि कहाँ पे होगा, इसका चार्ज जो क्रिएट होता है in the favour of bank और एफआई, वह होता है डीटीओ ऑफिस में। इसलिए प्रोसेसिंग चार्ज आपसे मांगती है बैंक या financial institution at the time of डिसबर्समेंट ऑफ लोन, ठीक है। तो अब आता है कि इसके नाम पे चढ़ गया और आप गाड़ी चला रहे हैं। एक समय आएगा जब गाड़ी का लोन चुकता हो जाएगा, सारा टेन्योर देंगे इंटरेस्ट के साथ, लोन खत्म हो गया। क्या गाड़ी का पेपर, अब जैसे ही लोन खत्म होगा ये क्या देगी आपको, ये देगी N O C, no objection certificate. भैया हमको कोई दिक्कत नहीं है, आपने नो ऑब्जेक्शन लीजिए, आपको जो, जो करना कीजिए, लेकिन नहीं जाके यहाँ पे करना क्या है, डीटीओ ऑफिस में जाके ये एनओसी जमा कीजिए और अपना इनका नाम हटाइए वहाँ से, क्योंकि अब आप मालिकाना हक हो गया आपको। पहले क्या था, आप जो थे प्रैक्टिस में थे, लेकिन थियोरेटिकल मालिक कौन था, सिद्धांतिक रूप से मालिक ये था। अब मालिक आप हो गए सिद्धांत में भी और प्रैक्टिस में भी। डीटीओ ऑफिस जाइए, यहाँ से इसको जमा कीजिए, जमा करने के बाद इसका नाम क्या कीजिए, रिलीज कीजिए गाड़ी को। गाड़ी का हाइपो रिलीज होता है, इसलिए बोलता है हाइपो रिलीज कीजिए। किसके फेवर में, बोरोवर या ऑनर, कौन होगा, जो लोन लिया था। अब वो सारा फंडा से। अब आता है मजेदार क्वेश्चन, गाड़ी ले लिए, मन में आया दो साल बाद यार फिर से नया गाड़ी लेंगे, गाड़ी मजा नहीं आ रहा, दो बार एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी बेचने का मन किया, बहुत बढ़िया, गाड़ी को बेच दीजिए। गाड़ी बेचे आप किसको, A B C D X Y Z blah blah blah, जिसको मन करे उसको बेच दीजिए। गाड़ी बिकता है, आप सेल डीड जो भी है बना लिए, एग्रीमेंट पे साइन करा के सारा चीज़ एक्सचेंज किए आप, बहुत बढ़िया, यही करना भी चाहिए, यही तरीका भी है। अब गाड़ी को बेच दिए और निश्चिंत होकर नया गाड़ी लेकर आप चला रहे हैं। जो गाड़ी आपने बेचा, अब क्वेश्चन होता है क्या आप अपना नाम डीटीओ ऑफिस से हटाए थे, किससे? यदि आप अपना नाम एज ए ओनर, क्योंकि जब आप एनओसी जमा किए थे आप इसके रियल ओनर हो गए, गाड़ी बेच दिए, गाड़ी बेच देने के बाद क्या होगा, एक्स ए बी सी डी ले लिया गाड़ी, ये चला रहा है गाड़ी, आप इसका नियत को नहीं जान रहे क्या करेगा गाड़ी के साथ या नहीं करेगा, ठीक है, या इसका ड्राइवर क्या करेगा। यदि आप अपना नाम not removed name as a owner, यदि ओनरशिप से आप अपना नाम नहीं हटवाते हैं तो गाड़ी कहीं भी चले इंडिया में, रियल मालिक कौन होगा डीटीओ ऑफिस में, आप होंगे, ठीक है। अब ये गाड़ी क्या होता है, यह व्हीकल यूज हो जाता है इलीगल पर्पज से। इलीगल पर्पज मतलब गैरकानूनी रूप से, हो सकता है कि लिकर लेके जा रहा हो, हो सकता है कि उसमें नारकोटिक साइकोट्रोपिक सब्सटेंस हो, गांजा हो, चरस हो, कुछ भी हो, अफीम हो, और ये गाड़ी पकड़ा गया। यदि गाड़ी पकड़ा गया तो पुलिस क्या करेगी, देखेगी भैया इसका ओनर कौन है, ड्राइवर तो भाग गया गाड़ी को प्लॉट में छोड़ के, रियल ओनर तो भैया आप हैं, लेकिन आप तो सोच रहे हैं हम तो बेच के गए था ना सर, हमने सेल डीड है, बाद में मिलेगा बिल आपको, ठीक है। आपको कंसिडर करेगा कौन, कोर्ट करेगी, पुलिस नहीं करेगी। पुलिस एफआईआर में आपका नाम लिखेगी और आप पड़ गए किस में, मुसीबत में, लेने के देने पड़ गए। इसीलिए ऑनरशिप से नाम हटाना जरूरी होता है यदि आप थर्ड पार्टी को गाड़ी बेचते हैं तो। यही इंपॉर्टेंस है hypothecation ऑफ द व्हीकल। तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, ये लोन लिए, इंश्योरेंस किए, Hypothecation चढ़वाए, फिर हटाए, मन किया गाड़ी बेचे, गाड़ी बेचे तो क्या करेंगे, नाम हटाएंगे, नहीं हटाएं तो एफआईआर यदि हुआ, इलीगल पर्पज से गाड़ी यूज हुआ तो आप फंसेंगे। और कोर्ट बेल डिपेंड करता है बेल कहाँ से मिलेगा, वो सिचुएशन बताएगा आपको। अभी तक ये सब हम लोगों ने कंप्लीट किया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे डिफॉल्ट होने के केस में यदि गाड़ी का रिपोजेशन या कंपनी गाड़ी उठा लेती है तो आपका राइट क्या क्या है, कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या है। इसलिए स्टे ट्यून्ड और आप लोग बने रहिए मेरे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने जैसे मित्रों के साथ जरूर साझा करें। इससे मेरा उद्देश्य भी सफल होगा और मेरा मोटिवेशन भी बना रहेगा। जय हिंद।